हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो मैं चैनल MB Outsource MB Outsource में आप सभी का सब्स है दोस्तों हमारे पिछली वीडियो में मैंने इन नेटवर्क, आउट अउट अउट नेटवर्क मेडिकल बिलिंग में क्या होता है वो बताया था ठीक उसी प्रकार इस वीडियो में मैं आपको इन पेशन्ट आउट पेशन्ट मेडिकल बिलिंग में क्या है यह बताया रहा हो तो जैसा कि क्लियरली वाइट बोल्ट में लिखा है वो समझ गया होगा आपको बट फिर भी जो हमेशा की तरह आपको रिक्वेस्ट करता हूँ आज भी रिक्वेस्ट कर रहा हो कि आप मेरी बातों पे ध्यान सबसे आजाद दीजिए और वहाँ पे दीखी यह भी बोल्ट भी क्या है ठीक है तो नोट है सबसे पहले नोट इसलिए क्योंकि इसके बसे सबसे है आपको यह definition समझेंगे तो नोट यह है कि यह जो गेम है नए inpatient outpatient का यह गेम hospital time management के उपर depends करता है आप दिस गेम इस about hospital time management अब वह कैसे आईये देखते हैं तो सबसे बले inpatient देखते हैं the patient stay 24 24 hours or more in a hospital called inpatient right outpatient क्या है the patient stay less than 24 hours in a hospital called outpatient ठीक है simple कोई hard and fast नहीं यानि यह तो hospital time management का game है ठीक है तो इसमें यह है कि अगर पेशन्ट 24 गंटे पेशन्ट को मानने कुछ हुआ और वो emergency बोलो कुछ भी बोलो वो हुआ और वो hospital गया और वो उसको 24 गंटे रुकने की 9 गंट आई या फिर 24 गंटे से चाद आप ठीक है तो वो inpatient हो गया अगर पेशन्ट को कुछ हुआ emergency आई और वो hospital गया और वो 24 hours के बीच में ही डॉक्टर ने उसको डिस्चाज कर दिया कि वो ले इतना critical नहीं है आप जा सकते है घर पे ठीक है तो 24 hours के अंदर अंदर ही वो घर पे आ गया treatment लेगे तो ऐसे patient को हम outpatient कहेंगे ठीक है यह है इसका inpatient और outpatient की simple definition जो मैंने आप लोगों के लिए एकदम easiest way में बनाई है ठीक है उमीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो अच्छा लगा है तो प्लीज प्लीज लाइक शेयर कमेंट जरू कीज़र कमेंट सेक्शन में मुझे बताईए कि आपके वीडियो के सा लगा और आपको किस पर्टिगुलर टॉपिक में डाउट है वो भी मुझे बताईए और हाँ एक बास जरूर बताऊंगा यहां पर कि जो फ्रेशर है उनके लिए इ लिए निक्स टूडियो में